कि यह ज्या हो गया जहीं दोस्तों आज बात करेंगे आई को जी नाइन टर्बू प्लस के बारे में यह फोन चाइना में लोंच हुआ है काफी क्रेजी प्राइजिंग के साथ एंड परफॉमंस भी भाई ऑन एक्सपेक्टेड भाई तो सोची कि आप लोको बना देते कि इस है मिलता है नहीं मिलता भाई यूकि लुक्स और डिजाइनिंग देख सकते जो कि आईकू जी नाइन एस प्रो के तरह ही लगता है देखने में बाकि इसका ऐसे पीकेसर आप लोको बताते क्या है नहीं है तो थोरा सा अन्बॉक्सिंग देख लिजिए बोक्स है बाई आई फ्रेंट में ग्लास का ही पोटेक्शन मिलेगा भाई लेकिर यह नहीं पता कौन सा मिलता है बाकि यहां पर देख सकते कर्ब डिस्प्ले ना देकर फ्लैट डिस्प्ले दियागा है बट इसका स्क्रीन साइज जान लेजे जो कि 6.7 18 के साथ आता 1.5 के राजूलेशन के साथ 144 हर्स का रिफ्रेंश डेट है एंड पिक ब्राइटनी जो कि 4500 निट्स के साथ आता है बाकि HD या 10 बिट फ्लाना डिप काना जो भी डिस्प्ले में होता है सब पुछाब लेवल है बाई तो डिस्प्ले गूर्ड बेस्ट है गेमिन के लिए जो कि रिफ्रेंश डेट आप दोग भी देख सकते हैं बाकि स्वें 50 मिगा पिक्सल का बेकार वायात केमरा आता है सोनी लेटिया 600 के साथ देख सकता है जो कि वह सपोर्ट करेगा बाकि एक और 8 मिगा पिक्सल का आल्टरा वाइड एंगल जो कि यूज कोई नहीं करेगा बाकि सेलफी जो कि 16 मिगा पिक् इसका ताकत का अंदाजा नहीं लगा सकता है एंड कितना भी आप हाई से हाई ग्राफिक पर्ट इसमें गेमिंग कर सकते बाई जो कि एक स्मार्टफोन में कितना ही आप लोग नेक्स्ट डेवल का गेमिंग कर सकते हैं बट इसका प्रोसेसर बहुत ही ताकतवर पावर फू करता है रहाम स्टोरेज भी तगर आता भाई जैसे कि इसमें एंपटर फाइडेर प्रीज्य में के साथ यह स्टोरेज जोकि इसका फोर पॉइंट जेडिलों के साथ यह उसके बाद जो कि इसका थिकनेस भी काफी कम है वाई 8 mm के साथ आता इसका वेट भी काफी कम है जो कि 196 ग्राम के साथ आता है बैटरी के साथ देख लिजी अंदाजा लगा क्या आप लोग बाद इसका कनेक्ट वेट भी लेटेस आता वाई फाई फाई शेवेन आएगा ब्लूथूथ 5.4 आएगा एन एप से आएगा आयर बलास्तर आएगा इन डिस्प्ले फिंगर प्रिंट आता है जो काफी सारे चीज इसमें मिलता है एन इसमें IP65 का रेटिंग मिलेगा जो कि waterproof नहीं है फोन बट काफी क्रेजी तो है भाई देख सकते है असे पिकेशन बागी कुछ असे पिकेशन छूट रहे तो आप लोग देख सकते हैं बागी color variant भी आप लोग देख सकते हैं बट इंडिया में यह फोन आएगा कि नहीं आएगा इसके बारे में कुछ भी आइडिया नहीं है मुझे लेकिन देखी जिस प्राइजिंग पर यह फोन या जिस ताकत performance पर उसके चलते आप लोग को सोची कि बता देते हैं जैसे इसका प्राइजिंग चाइना में बाराजी बीरेम 256 के साथ 27,350 रुपया माता है भाई बाकि टॉपेंड मोडल जो कि 16 बीरेम 500 बाराजी चाइना के प्राइजिंग है बाई जो कि इंडिया में इस से थोड़ा सा ज्यादा भी नेता है तो क्या दिक्कत है बाई पट अपलगा बाई बाकि आपनों बताएये यह फोन इंडिया में आना चाहिए की नहीं आना चाहिए मुझे तह लगते है कि यह फोन आना चाहिए बागी जोos रयाजल्ये लगों चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं मेडियों को चाहते तो जोरू से सिर्फ कर सकते हैं बागी जानली अगले बेड़ों मुलकात होता है जाहिन बंद मातरम दोस्तो